नमस्कार आदाब, मैं मारूफ मिलन रहमानी, स्वागत है आपका Sara Sachh में। बंगाल में ममता की जीत और अब की बार 200 पार नारा देने वाली BJP की हार का असर पड़ोसी राज्य बिहार में भी देखने को मिला है। बिहार की राजनीति को ठीक से समझने वाले आपस में बातें कर रहे हैं कि नीतीश कुमार को संजीवनी मिल गई, यानी बंगाल में BJP की जीत होती तो वो बिहार में और ज़्यादा एग्रेसिव हो जाती। दीदी की जीत से RJD तो खुश है ही, लेकिन कहीं ना कहीं JDU भी खुश है। हालांकि दोनों के खुशी में अंतर है। RJD बाहर और अंदर दोनों से खुश है, वहीं JDU सिर्फ और सिर्फ अंदर से खुश है। गठबंधन धर्म की वजह से वो मुस्कुरा नहीं सकती। अंदर कुछ होता है और बाहर और कुछ होता है, यही राजनीति है। बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे से ही JDU डिमोरलाइज हो गई थी। उनकी सीटें BJP की वजह से खिसक गई। LJP की कारस्तानी पर प्रधानमंत्री ने कुछ भी रोकने जैसे नहीं कहा था और उल्टे केंद्र के गठबंधन में LJP को शामिल रखा गया। LJP खुद एक सीट जीत सकी थी, लेकिन कम से कम 30 सीटों पर JDU को नुकसान पहुंचाया गया था। चुनाव के बाद नीतीश कुमार मुख्यमंत्री भले बन गए, लेकिन BJP सीटों के लिहाज से बड़ा भाई बन गया। नीतीश कुमार ने बाद में ये राज खोला भी कि वो मुख्यमंत्री नहीं बनना चाहते थे, BJP के दबाव में पद को स्वीकारा गया। अब बंगाल में BJP की सरकार नहीं बन पाने से JDU कार्यकर्ताओं के अंदर गजब का संतोष भाव है। ये बाहर से भले नहीं दिख पा रही है, पर आपसी बातचीत में JDU कार्यकर्ता यही बता रहे हैं कि इसकी तो आशंका थी ही। ये और बात है, बंगाल चुनाव में JDU के वरिष्ठ मंत्री श्रवण कुमार राम तेरी गंगा मैली वाली हीरोइन मंदाकिनी के साथ जीप पर चुनाव प्रचार कर रहे थे। गुलाम रसूल बलियालवी जैसे नेता भी एक्टिव थे, लेकिन बड़ा सच ये है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार चुनाव प्रचार में बंगाल नहीं गए थे। वहीं नेता प्रतिपक्ष और RJD के नेता तेजस्वी यादव ने पश्चिम बंगाल जाकर खुद ममता बनर्जी से मुलाकात की थी। उससे पहले पार्टी के दो वरिष्ठ नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी और श्याम रजक को सीटों के तालमेल के लिए लगाया गया था, लेकिन ममता बनर्जी तैयार नहीं हुई। तेजस्वी यादव ने बिना शर्त ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस को समर्थन का ऐलान किया था।
यही नहीं, RJD नेताओं ने वहां कैंपेनिंग भी की और वहां रह रहे बिहारी वोटर्स को BJP के खिलाफ मोबिलाइज भी किया। तेजस्वी यादव हो, श्याम रजक हो या अब्दुल बारी सिद्दीकी, सभी ने चुनाव से पहले यही कहा था कि बंगाल में उनका एकमात्र मकसद है BJP को रोकना। RJD इसमें सफल हो गई। पिछले साल जब कोरोना फैला था तब प्रवासी बिहारियों को आने की अनुमति देने में नीतीश कुमार ने देर की थी। कोटा के बच्चों को भूख हड़ताल तक करनी पड़ी थी। बंगाल में रह रहे प्रवासी बिहारियों को भी कठिनाई का सामना करना पड़ा था। कहा जा रहा है कि इसका भी बदला बंगाल चुनाव में प्रवासी बिहारियों ने ले लिया। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक तो पहुंचाने के लिए शेयर करें। और हाँ, हमारे यूट्यूब चैनल Sara Sachh को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।